सागर के बुंदेल खंड मेडिकल कॉलेज में भरती एक पिता की सेवा आठ साल की मासूम बेटी कर रही है। जब इस बात की जानकारी विधाइक शेलेंद्र जेन को लगी तो पिता की प्रती समर्पित इस बेटी से मिलने के लिए पहोच गए। उन्होंने अस्पताल प्रब करने वाला कोई बड़ा सदसे नहीं है। रामकिशन के परिवार में उनकी बेटियां हैं जो उनका सहारा हैं। आठ साल की बेटी परी पूरे समय अस्पताल में रहकर उनकी देख भाल कर रही है। मासूम बेटी की पिता के प्रती समर्पण की जानकारी जैसे ही इस्थानी विधायक शैलेंद्र जैन को लगी वो तुरंत अस्पताल पहुंचे। उन्होंने डॉक्टर से कहा कि जब तक इस बेटी के पिता ठीक नहीं हो जाते तब तक उन्हें अस्पताल में भरती रखा जाए। अगर कोई दवाई बाहर से मंगवानी पड़े तो मुझे बताएं मैं पूर्ती करूंगा। विधायक जैन ने बच्ची को दुलार करते हुए उसका भी होंसला बढ़ाया। उन्होंने कहा कि बेटा सब कुछ ठीक हो जाएगा। चिंता मत करो। नन्य दिवरी के पास के राम के सुदधक हैं और इनकी दो बेदिया हैं यह चोटे वाली बेदिये परी इनकी विशह में सोशल मेडिया और अन्यमादों से व्याद हुआ कि यह बिटिया जो है अपने पिता की लाज के लिए हाँ हाई हुई है और इनके कहीं अनकोई नहीं है तो फिर फुकिप अबारती समाज है और इसमें वस्दुए पुप्रूप की भावना है जैसे जहां में आया तो आज में पूचित में आया हुँ और इसकी दोगी इलाज संबंदी दिशाए हैं कि वाक्टर्स के बात हो गही है यह पूरा इलाज मिश्वे को कि अब देख रहे हैं दखल्यों